आज हम आपके लिए एक ऐसी जड़ी बूटी लेकर आए हैं जो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसका नाम है पँवार। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। पँवार एक अत्यंत ही प्रभावशाली औषधीय पौधा है। भारत में इसे विभिन्न नामों से जाना जाता है। संस्कृत में चक्रमर्द, दादमर्दन, दादमारी, प्रभुनाथ और तागा। हिंदी में पँवार, फुमबाड़िया, चक्रवात और चकुंडा। पंजाबी में पँवार और चकुंडा। मराठी में टाकला और टाकलों। इंग्लिश में फेटिड कैसिया और लैटिन में कैसिया टोरा। पंवार की पहचान। यह पौधा वर्षा ऋतु में पैदा होता है। इसके पत्ते देखने में मेथी की तरह होते हैं और फूल पीले रंग के होते हैं। इसकी कलियाँ करीब चार इंच लंबी और पतली होती हैं। इन कलियों में से भूरे रंग के दो छोटे मेथी के समान दाने निकलते हैं। गुण, दोष और प्रभाव। आयुर्वेदिक मत के अनुसार पँवार हल्का, स्वादिष्ट और वात और कफनाशक भी है। इसके साथ साथ यह हृदय को शीतल करने वाला है। यह श्वास, दाद और कृमि को नष्ट करने के लिए जाना जाता है। इस पौधे के बीज गर्म और कड़वे होते हैं। इसके बीजों का इस्तेमाल विष, वात, गुल्म, खांसी और कुष्ठ रोगों में किया जाता है। पँवार के पत्तों का शाक हल्का, पित्तजनक, अम्ल, गर्म और कफनाशक होता है। पंवार के फायदे। त्वचा रोग। इस पौधे का इस्तेमाल विशेषकर त्वचा संबंधित रोगों में किया जाता है। त्वचा के सभी रोग जैसे कि त्वचा का मोटा होना पँवार के इस्तेमाल से दूर होते हैं। चर्म रोगों में इस पौधे की पत्तियों का शाक देने से और इसके बीजों को नींबू के रस में पीसकर लेप करने से उत्तम लाभ मिलता है। नेत्र रोग। पँवार का इस्तेमाल नेत्र से जुड़े बाहरी व आंतरिक रोगों में किया जाता है। पेट संबंधित समस्या। इस पौधे की कलियों का इस्तेमाल सभी प्रकार की पेट की समस्याओं में किया जाता है। तो ये थी पँवार से जुड़ी कुछ जानकारी।
प्रकृति में पाए जाने वाली वनस्पतियों और जड़ी बूटियों की विस्तृत जानकारी आयुर्वेद में मिलती है, इसीलिए आयुर्वेद को अपने जीवन में अवश्य अपनाएं। यदि आप कोई आयुर्वेदिक दवा घर बैठे ही खरीदना चाहते हैं तो परम आनंद आयुर्वेद आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। परम आनंद आयुर्वेद भारत की एकमात्र ऐसी कंपनी है जो आयुर्वेदिक दवाइयों की फ्री होम डिलीवरी देती है। अधिक जानकारी के लिए और दवा मंगवाने के लिए जाइए www.paramanandayurved.com पर। इसके अलावा आप फ़ोन नंबर triple nine triple zero four six seven four के ज़रिए भी संपर्क कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई आयुर्वेदिक औषधि के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।